हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। आज का हमारा विषय काफ़ी इम्पोर्टेंट है, एक ऐसा मुद्दा जिसके बारे में हम लोग हमेशा जानने की कोशिश करते हैं। कल हमारा 16 दिसंबर था और 16 दिसंबर को जैसा कि आप सबको पता है हम विजय दिवस के तौर पर मनाते हैं। हमारी जो सेना है, इस सेना का ये शौर्य दिवस है। आप लोगों ने देखा होगा अमर जवान शहीद, हर जगह आपको स्मारक देखने को मिल जाते हैं। ये हमारे इसी दिन की याद में मनाया जाता है। जब भी बात होती है युद्धों की तो इस युद्ध का बहुत बड़ा महत्व है। इस दिन हमने वो किया था जो इतिहास में कभी हुआ नहीं। इस दिन हमारे सामने नब्बे हज़ार दुश्मन सैनिक, नाइन्टी थाउजेंड आपके पास जो हमारे दुश्मन सैनिक थे, ये हमारे कब्जे में थे और ये बोल रहे थे कि हमने समर्पण कर दिया है। हमारी जो सेना है, इस सेना के एक वर्चस्व या सेना की शक्ति का आपके सामने क्या था दिन था कि इंडियन आर्मी क्यों इतनी महान है कि कुछ सैनिकों ने नब्बे हज़ार सैनिकों को हमारे सामने घुटने टेक दिए थे। हाँ, हम लोग बात करने जा रहे हैं विजय दिवस के बारे में, जो कि 16 दिसंबर 1971 को मनाया जाता है। और मनाया किस लिए जाता है, कारण है आपके पास कि 1971 का जो आपके पास भारत बांग्लादेश युद्ध, सॉरी भारत जो पाकिस्तान आपके पास युद्ध है, इस युद्ध के अंत के स्वरूप। अब सर बांग्लादेश आपने क्यों बोला? बेटा देखो, भारत की ये डायरेक्टली लड़ाई नहीं थी, ये बांग्लादेश और पाकिस्तान की लड़ाई थी, लेकिन भारत ने इसमें पार्टिसिपेट किया था और अंततः बांग्लादेश को जो आज़ाद कराया वो भारत ने कराया। इसीलिए अपने पास क्या है, ये एक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण दिन है, गर्व का दिन है। अब हम पहले परिस्थितियाँ समझते हैं कि ऐसा क्या हुआ कि हमें ये सब यहाँ पर देखने को मिला। बेटा समझिएगा, देखो पहले अपन थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझते हैं, थोड़ा सा पहले अपन बैकग्राउंड समझने की कोशिश करते हैं और बैकग्राउंड आपको समझ में आ जाएगा, आप सारी बातों को देख पाएंगे। देखिए ये हमारा प्यारा सा भारत है, आप इसको समझने की कोशिश करिएगा। ये हमारा वर्तमान का प्यारा सा भारत है और इसके साइड में आपको पता है हमारा ये पड़ोसी है। और जब भी अपन पड़ोसी के बारे में यहाँ पर बातचीत करते हैं, पड़ोसी अपना कौन है बेटा? हमारा पाकिस्तान। ये वाला जो रीजन है बेटा ये पाकिस्तान है, ये आपका अफगानिस्तान है और इधर अपना क्या है बेटा, ये बांग्लादेश है। अगर मैं इसको थोड़ा सा ब्लू कर दूं फुल, बेटा देखिए ये वाला जो रीजन है ये आपका बांग्लादेश है, ये वाला जो रीजन है आपका पाकिस्तान है, ये वर्तमान स्थिति है। लेकिन अपन बात करें 1947, 1947 में ये वाला जो क्षेत्र था बेटा, ये आपका पश्चिमी पाकिस्तान था। ये आपका क्षेत्र क्या था बेटा, ये पश्चिमी पाकिस्तान था। इसकी जब भी अपन यहाँ पर बात करते हैं, ये आपका बेटा क्या था, पूर्वी पाकिस्तान था। ये आपके पास क्या था बेटा, पूर्वी पाकिस्तान था।
उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 1970 तक, 1970 तक इतने अत्याचार किए गए पाकिस्तान। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया था, यहाँ से जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है बेटा, इस इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन होता था। अपन यहाँ पर एग्रीकल्चर की बातचीत करें, एग्रीकल्चर को आप ले लीजिए, या अपन यहाँ पर बात करें जो जूट हमारे पास है, जूट को ले लीजिए, या अपन यहाँ पर मैन पावर की बात करें, हर चीज़ का यूज़ करता था पाकिस्तान पूर्वी बंगाल का। लेकिन जो पूर्वी बंगाल के लोग थे बेटा, इनको कोई अधिकार नहीं दिया गया था, इनको कोई भी अधिकार नहीं दिया जाता था। यहाँ पर जो स्कीम है, योजनाएं हैं बेटा, ये नहीं देखने को मिलती थी, योजनाएं नहीं चलती थी। यहाँ पर एक तरीके से सैन्य शासन आपको देखने को मिलता था। सैन्य शासन देखने का मतलब क्या है कि सेना यहाँ पर एक तरीके से ऐसा बिहेव करती थी इस जनता के साथ जैसे जनता आतंकवादी हो। मतलब यहाँ पर लूटपाट की अपन यहाँ पर बातचीत करें, लूटपाट की घटनाएं या रेप की अपन यहाँ पर बातचीत करें या हत्या की अपन यहाँ पर बातचीत करें, बेटा ये सारी बातें कॉमन थी। यहाँ पर सब कुछ आपको देखने को मिलता रहता था। मतलब पाकिस्तान इस पूर्वी वाला जो क्षेत्र आपके पास था, इस पूर्वी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा आतंक मचाए रहता था। देखो बेटा 1947 में ये वेस्टर्न पाकिस्तान बना, ये ईस्टर्न पाकिस्तान बना और इसका उपयोग किया जाता था, इसका मिसयूज किया जाता था। अब जब भी किसी क्षेत्र में आतंक बढ़ता है, किसी क्षेत्र में परेशानियां बढ़ती हैं, तो वहाँ पर आंदोलन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर भी कुछ लीडर आपके पास थे। अगर मैं आपसे यहाँ पर बातचीत करूँ, 1970 के आसपास आपने एक सेना के बारे में सुना होगा, मुक्त वाहिनी। आपने एक सेना के बारे में सुना होगा बेटा, मुक्त वाहिनी। इस सेना के हेड आपके पास कौन थे बेटा? शेख मुजीबुर रहमान। आपने सुना होगा, आपके पास शेख मुजीबुर रहमान के बारे में पढ़ा होगा। शेख मुजीबुर रहमान इस मुक्त वाहिनी सेना को लीड कर रहे थे और ये बांग्लादेश की जो जनता है, इस जनता के अधिकारों के लिए लड़ रहे थे। लेकिन, लेकिन आप ये समझिए, आतंक किसे कहते हैं? 1947, 1947 से लेके 1970 तक 23 साल के एरा में एक बार भी पूरे जो पाकिस्तान है, इस पाकिस्तान में इलेक्शन हुए ही नहीं। क्यों? इलेक्शन होंगे तो कोई इलेक्ट होके आ जाएगा, उसकी सरकार बन जाएगी, आज़ादी की मांग करेंगे। 23 साल में भैया एक भी इलेक्शन नहीं हुआ इस वाले रीजन में, लेकिन भारत में तब तक आपके पास 4 से 5 इलेक्शन हो चुके थे। तो हैं तो दोनों लोकतांत्रिक देश, लेकिन लोकतंत्र कहाँ पर फल फूल रहा था और कहाँ पर लोकतंत्र की हत्या की जा रही थी, आप इस बात का अंतर स्पष्ट कर पा रहे होंगे। जब आवाज़ बहुत बढ़ने लगी, बहुत ज़्यादा आवाज़ बढ़ने लगी, तो 1970 में डिसाइड किया गया कि हम लोग क्या करते हैं, इलेक्शन कराते हैं। हम लोग क्या करते हैं, इलेक्शन कराते हैं। और 1970 में, 1970 में यहाँ पर इलेक्शन कराए गए और इस वाले रीजन की 169 आपके पास जो सीटें थीं बेटा, इनमें से 160 जो 8 हैं ये मुक्त वाहिनी ने आपके पास जीती। ये किसने जीती बेटा आपके पास? मुक्त वाहिनी ने जीती।
अगर मुक्त वाहिनी ने जीती हैं तो इनको क्या मिलना चाहिए, सत्ता इनके हाथों में आना चाहिए। लेकिन जो पाकिस्तानी डिक्टेटर थे उस टाइम पर, उन्होंने इस इलेक्शन से ही मना कर दिया, हम इस इलेक्शन को मानते ही नहीं हैं, ये तो एक साजिश है, ये सत्ता बदलना चाहते हैं और कुछ भी नहीं है, ये फर्जी चुनाव, हम इस चुनाव को परमिशन नहीं देंगे। और शेख मुजीबुर रहमान आपके पास जो है, इनको क्या कर दिया, जेल में डाल दिया। इनको जेल में डाला और जेल में डालने के बाद यहाँ इन्होंने अत्याचारों को बढ़ावा देना स्टार्ट कर दिया। और जैसे ही जनता पे अत्याचार बढ़ावा देना इन्होंने स्टार्ट किया, यहाँ से जो रिफ्यूजीज़ हैं बेटा, इन्होंने भारत आना शुरू कर दिया। रिफ्यूजियों ने भारत आना स्टार्ट कर दिया तो भारत के लिए भी समस्या खड़ी हो गई। भारत उतना मजबूत नहीं था, भारत की अर्थव्यवस्था इतनी सक्षम नहीं थी, क्योंकि एक साल के अंदर अंदर एक करोड़ के आसपास जो रिफ्यूजी हैं ये भारत आ चुके थे। और आप रिफ्यूजी का अंदाज़ा लगाइए, ये यहाँ से देखो बेटा, अगर रिफ्यूजी कम आते तो बंगाल में कैंप लगाने पड़ते। हमने एमपी तक, बंगाल, उड़ीसा और एमपी इनमें कैंप लगा दिए और एक करोड़ रिफ्यूजियों को खिलाने पिलाने की जिम्मेदारी सरकार के पास थी। हमारी अर्थव्यवस्था की स्थिति तो वैसे ही खराब थी, इन एक करोड़ रिफ्यूजियों का बोझ पड़ रहा था। भारत ने कुछ नहीं बोला, पाकिस्तान से कुछ भी नहीं बोला। भारत ने कोशिश की अपनी इस आवाज़ को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने की, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय लेवल के जो हुक्मरान थे उस टाइम पर, जो बड़े-बड़े देश थे, उनका अपनी अलग कहानी चल रही थी। क्यों चल रही थी? देखो, सबसे बड़ा देश बेटा कौन था आपके पास? अमेरिका। अमेरिका उस टाइम पर पाकिस्तान का क्या था बेटा आपके पास? दोस्त था, बहुत बढ़िया वाला। दूसरे अपन यहाँ पर देश की बात करें तो दूसरा कौन है बेटा? चीन है। और भारत और चीन के रिश्ते वैसे ही खराब चल रहे थे, तो तीन चीन तो चाहता था कि पाकिस्तान क्या करे, भारत को परेशान करे। क्यों? दुश्मन का दोस्त, दुश्मन का दुश्मन अपना दोस्त, दुश्मन का दुश्मन अपना दोस्त, तो ये दोनों तो दोस्त आपके पास थी। अमेरिका पाकिस्तान के रिश्ते काफ़ी अच्छे थे। भारत आवाज़ को ऊपर ले जाने की भारत ने बहुत कोशिश की। जब बहुत ज़्यादा रिफ्यूजी आने लगे, जब बहुत ज़्यादा रिफ्यूजी आने लगे तो इंदिरा गांधी ने, उस टाइम पर भारत की प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी, इन इंदिरा गांधी ने अमेरिका से बोला कि देखिए आप महाशक्ति हैं, आप दुनिया की पावर हैं, आप अमेरिका से बोलिए, सॉरी आप पाकिस्तान से बोलिए, ये जो रिफ्यूजी हैं इन रिफ्यूजियों का थोड़ा सा ध्यान रखें, इस वाले रीजन में अत्याचार करना बंद कर दे, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था इतनी स्ट्रांग नहीं है कि रिफ्यूजियों के बोझ को क्या कर पाए, उठा पाए या ढो पाए। अमेरिका के स्टैंड पर ध्यान दीजिएगा। अमेरिका ने क्या बोला, आप एक काम करिए कि जो भी शरणार्थी हैं इन शरणार्थियों को वापस भेज दीजिए। इनसे बोल दीजिए कि भैया आप तो वापस चले जाओ, कहाँ पर आपके पास पाकिस्तान, आप कहाँ पर चले जाओ, पूर्वी पाकिस्तान चले जाइए, हम आपको अपने देश में नहीं रख सकते हैं।
इसका रिप्लाई किया था इंदिरा गांधी ने कि हे अमेरिका, आप हमें बताइए कि जब हिटलर हिटलर उस समय ज्यूस पर अत्याचार कर रहा था और वो जगह जगह आपके पास छिप रहे थे, तो उस टाइम पर आप कहाँ थे? क्या उस टाइम पर आप ज्यूस को जर्मनी वापस भेज सकते थे हिटलर के पास ताकि उनकी हत्या कर दे? नहीं कह सकते थे ना। तो हम कैसे कह दें इन शरणार्थियों से आप वापस चले जाओ मरने के लिए उस दल दल में। हमने बहुत कोशिश की अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस मुद्दे को उठाने की, किसी ने हमारी मदद ही नहीं की, क्योंकि पाकिस्तान हमारा दुश्मन था, चाइना से हमारे रिश्ते खराब थे, अमेरिका से हमारी लड़ाई चली रही थी क्योंकि हमने वियतनाम वॉर में अमेरिका का साथ नहीं दिया था, तो अमेरिका से रिश्ते हमारे कैसे थे बेटा, खराब ही थे। सब कुछ माहौल यहाँ पर बहुत ज़्यादा खराब चल रहा था और इसी टाइम पर पाकिस्तान ने इस वाले क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अत्याचार बढ़ा दिए। तो भारत ने बिना किसी से बोले जो मुक्त वाहिनी आपके पास थी बेटा, इस मुक्त वाहिनी को हथियार देना स्टार्ट कर दिया। भारत ने इनको हथियार देना स्टार्ट किया, साथ में भारत ने इनको सैन्य प्रशिक्षण देना स्टार्ट कर दिया। अभी अपन ने किसी से कुछ बोला नहीं है, ओपन भी नहीं किया। सबसे पहले ये काम कौन कर रहा था? बीएसएफ कर रहा था। बीएसएफ के बाद फ्री काम किसने करना स्टार्ट कर दिया? आर्मी ने। मतलब मुक्त वाहिनी जो सेना है, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, हम इसको क्या कर रहे हैं, एक तो ट्रेनिंग दे रहे हैं और वेपन्स दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हमें जो रो है, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है, इसने हमें बताया कि पाकिस्तान ने बहुत सारे जो हथियार हैं, इन हथियारों का आयात कर लिया है और पाकिस्तान चाहता है कैसे भी करके भारत से क्या करना, युद्ध करना। देखो बेटा, ये जो सारी घटनाएं चल रही हैं, ये सारी घटनाएं चल रही हैं आपके पास मार्च अप्रैल 1970 के आसपास की। मार्च अप्रैल 1970 के आसपास की घटनाएं चल रही हैं। और भारत शांत क्यों है बेटा, भारत शांत क्यों है, इसको समझना। इसके पीछे का कारण मोनिक शाह ने बताया। मोनिक शाह ने बोला क्या, देखो अभी तो बरसात आने वाली है, अप्रैल मई के बाद बरसात आएगी। अगर बरसात में युद्ध करेंगे, ये पूरा का पूरा एरिया कैसा है, दलदली है, यहाँ पर सुंदरबन डेल्टा है। अगर दलदली एरिया में जाएंगे तो शायद फिर हम सेना उतने अच्छे तरीके से नहीं लड़ पाएगी। इसके बाद सर्दी का मौसम आ जाएगा और सर्दी के मौसम में यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे में क्या रहेगा बेटा, बर्फ रहेगा। अगर बर्फ रहेगा तो इसका एक फ़ायदा है, चाइना की सेना डायरेक्टली इधर से इधर से इधर से इनकी मदद नहीं कर पाएगी। अगर हमने बरसात के मौसम में लड़ाई की या गर्मी के मौसम में लड़ाई की तो इसके दो एडवांटेज रहेंगे। एक तो यहाँ पर दलदली एरिया है, इसका मदद मिलेगा पाकिस्तान को। दूसरा ये है कि यहाँ से चाइना मदद कर देगा। अगर अपन इस युद्ध को थोड़ा सा टाल सकते हैं तो टाल दीजिए। और इंदिरा गांधी जो हमारी उस टाइम पे प्रधानमंत्री थी, इन्होंने किसी से कुछ नहीं बोला। हम क्या करते रहे, मुक्त वाहिनी सेना को हथियार यहाँ से देते रहे। लगभग सब कुछ आपके पास चलता रहा, लेकिन जैसे जैसे समय आपके पास नज़दीक आया, सर्दियों का मौसम आपके पास आया, मोनिक शाह ने बोला अपन एक काम करते हैं, सेना को तैयार करते हैं और बांग्लादेश भेज देते हैं।
अब वो समय आ गया है जब हमें लड़ाई करनी है, क्योंकि पाकिस्तान तो दिनों दिन हथियार चलाने से बंद नहीं था। इसने ये वाला फ्रंट खोल दिया था, इधर वाला फ्रंट भी खोल दिया, पश्चिमी फ्रंट और पूर्वी फ्रंट, दोनों फ्रंट पे हम लोग यहाँ पर लड़ रहे हैं। जो आपके पास अमेरिका है, इस अमेरिका ने दुनिया का उस टाइम पर सबसे बड़ा जो बेड़ा था, सातवां बेड़ा, ये सातवां बेड़ा भेज दिया बंगाल की खाड़ी की तरफ। देखिएगा लड़ाई चल रही है दो देशों के बीच में, एक आपके पास कौन है बेटा? भारत है। भारत आपके पास कौन है? पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान ने जब पश्चिमी फ्रंट खोला तो लड़ाई क्लियर हो गई कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है। तो भारत के साथ में कौन है बेटा? बांग्लादेश। आज का जो बांग्लादेश है ये उस टाइम पर पूर्वी पाकिस्तान था, मतलब यहाँ पर आपके पास कौन है? मुक्त वाहिनी है। ये दोनों आपस में लड़ रहे हैं। इधर आपके पास पाकिस्तान है, पाकिस्तान के साथ में बेटा देखो चीन तो है, ये इसको हथियार दे रहा है। चीन के साथ में बेटा अमेरिका भी आ गया। अमेरिका क्यों आ गया? क्योंकि इससे अपनी दुश्मनी है। दुश्मनी मतलब क्या है? वियतनाम वॉर में अपन ने इसका साथ नहीं दिया था। इसने सातवां बेड़ा भेजा और सातवां जो आपके पास बेड़ा था ये उस टाइम पर नेवी का सबसे बड़ा शिप था। अगर ये किसी युद्ध में चला गया है, अगर ये किसी युद्ध में चला गया है तो ये जीतेगा जरूर। ये बंगाल की खाड़ी तक पहुंचाता ही अब भारत के सामने बड़ी दिक्कत हुई। भारत ने क्या किया, जो यूएसएसआर है, इस यूएसएसआर से हमने फ्रेंडशिप ट्रीटी यहाँ पर क्या की, साइन कर ली। बेटा 1971 तक हमारे यूएसएसआर से अच्छे रिश्ते नहीं थे, लेकिन 1971 में जाके अपन ने क्या किया, एक फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की और इस फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन करने के बाद यूएसएसआर हमारे फेवर में आ गया। भारत मुक्त वाहिनी प्लस यूएसएसआर। अब यूएसएसआर ने हमसे रिश्ते क्यों अच्छे बनाए ये भी आपको समझना चाहिए। देखिए उस टाइम पे चल रहा था कोल्ड वार, यूएसए और यूएसएसआर के बीच में सब कुछ अपनी अलाई कंट्री ढूंढ रहे थे और यूएसएसआर को भारत एक अच्छा देश मिल गया था। भारत उससे हथियार खरीदता था, वो हथियार बेचता था, उसको रेवेन्यू मिल रहा था, तो उसको भी अच्छा दोस्त चाहिए था। हमने जैसे यहाँ पर संधि साइन की, यूएसएसआर ने ओपनली अनाउंस कर दिया कि अगर अमेरिका ने इस युद्ध में पार्टिसिपेट किया तो हम भी सीधा पार्टिसिपेट करेंगे। अब ये सुनने के बाद अमेरिका को डर लग गया, क्योंकि अभी तक तो यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में कोल्ड वॉर चल रहा था, शीत युद्ध चल रहा था। अमेरिका अभी महाशक्ति बना नहीं था। महाशक्ति कौन था? हमारा यूएसएसआर था। अगर गलती से यूएसएसआर यहाँ पर आ जाता तो अमेरिका और यूएसएसआर की सेना आपस में लड़ती और इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस थे अमेरिका के हारने के, जो कि अमेरिका बिल्कुल नहीं चाहता था, क्योंकि अमेरिका चाहता था कैसे भी करके यूएसएसआर को तोड़ दे, उसके बाद पूरी दुनिया का जो पावर है, सुपर पावर है, वो बन जाए। जैसे ही यूएसएसआर ने अनाउंस किया वैसे ही अमेरिका ने अपना जो सातवां बेड़ा था उसको रोक दिया। ये बंगाल की खाड़ी से आगे बढ़ा ही नहीं, मतलब ये सिर्फ यहाँ तक आपके पास पहुँच पाया और ये यहाँ तक पहुँचा ही नहीं, मतलब युद्ध भूमि तक इसने पहुँचने से अपने आप को रोक लिया।
तो ये ये वाला जो हिस्सा था इंटरनेशनल वाला कि अमेरिका ने किस तरीके से इंटरवेंशन किया इस युद्ध में, आप ये समझ गए होंगे। फिर हमने यूएसएसआर से फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन की, इसको अपन ने क्या किया, रोका। तो अंतर्राष्ट्रीय जो स्तर यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय भागीदारी जो हमें देखने को मिल रही थी उसको अपन ने रोक ही दिया। चाइना कुछ कर नहीं पा रहा था क्योंकि यहाँ पर बर्फ थी, इधर से चाइना आ नहीं सकता था, अगर इधर से आता तो अंतर्राष्ट्रीय शर्तों का उल्लंघन माना जाता। चाइना उतना सक्षम नहीं था जितना आज है, तो चाइना ने ज़्यादा हरकत यहाँ पर नहीं की। अब लड़ाई सिर्फ इनके सामने रह गई, भारत पाकिस्तान और मुक्त वाहिनी सेना। हुआ क्या कि अपन यहाँ पर बात करते हैं 15 दिसंबर की बात करते हैं। 15 दिसंबर 1971 की अपन यहाँ पर क्या करते हैं बेटा, बातचीत करते हैं। 1971 की यहाँ पर बातचीत करते हैं। यहाँ जो ढाका है, ये आपके पास मान लीजिए क्या है, ढाका है, और इस ढाका के अंतर्गत, इस ढाका के अंतर्गत 90,000 के आसपास पाकिस्तानी सैनिक थे और भारत ने यहाँ से सेना भेजना स्टार्ट ही किया था। मजाक की बात समझिए, भारत ने यहाँ पर सिर्फ 3000 सैनिकों को ही छेड़ा था और ऐसी घोषणा कर दी थी कि हमने पूरे ढाका को कवर कर लिया है, अगर आपने कोई भी हरकत की तो पूरा का पूरा शहर आपका उड़ा दिया जाएगा। और ये सुनने के बाद पाकिस्तानी जो प्रमुख थे, पाकिस्तानी सेना के जो प्रमुख थे, ये कहने लगे हम समर्पण करने के लिए क्या है, तैयार हैं, आप क्या करिए, आप तो हमसे समझौता कर लीजिए, अब हमको यहाँ पर युद्ध नहीं लड़ना है। बेटा ये वो वाला दिन था, ये वो वाला दिन था जो इतिहास में अमर हो गया। हमारी जो सेना है, इस सेना का आपके पास जो गौरव है ये पूरी दुनिया ने जाना और समझा कि हमारी आर्मी इतनी बड़ी क्यों आर्मी थी। समझिएगा ये युद्ध के बहुत सारे मायने हैं। क्यों? क्योंकि हम उन्नीस सौ बासठ में चाइना से हार चुके थे, 1965 में हमारी पाकिस्तान से झड़प हो चुकी थी। उसके बाद हमारी आर्मी को थोड़ा सा थोड़ा सा पाकिस्तान को ऐसा लगने लगा था कि हम कभी भी हमला कर सकते हैं भारत से और कभी हम लोग क्या कर सकते हैं, जीत सकते हैं। इस एक युद्ध में उनकी जो पराजय हुई उससे वो कम से कम अगले 30 सालों के लिए शांत बना रहा और हमने 1998 से पहले पाकिस्तान की कोई भी बड़ी हरकत यहाँ पर नहीं देखी। ये युद्ध बहुत बड़ा था बेटा। इस युद्ध में क्या किया, पाकिस्तान ने समर्पण कर दिया। देखो बेटा, यहाँ पर एक व्यक्ति थे, आपको याद रखना है, एस पी धर। अगर आपने कभी एक व्यक्ति के बारे में सुना हो, एस पी धर, बेटा ये उस टाइम पर जो जम्मू कश्मीर है, इस जम्मू कश्मीर के कमिश्नर थे और ये जम्मू कश्मीर में हाई कमीशन थे, सॉरी बेटा उच्चायुक्त थे जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में। ये चाहते थे अगर युद्ध हुआ है, अगर हमारे पास नब्बे हज़ार सैनिक हैं तो सारे के सारे जो मसले हैं उनको सुलझा लिया जाए। कोशिश करते हैं कि जम्मू कश्मीर वाला जो मामला है, इस जम्मू कश्मीर वाले मामले को सुलझा लेते हैं, लेकिन उस टाइम पर हमारे सामने बहुत बड़ी परेशानी थी। पाकिस्तान ने कह दिया था कि अगर आप चाहते हैं कि हम जम्मू कश्मीर मामले को सुलझाना चाहते हैं तो हम बिल्कुल नहीं सुलझाएंगे, अगर आप सिर्फ इसको आज़ाद कराना चाहते हैं तो हम, हम इस फैसले पर साइन करने वाले हैं। बेटा इसी के बाद आपके पास हुआ था शिमला समझौता, और शिमला समझौते की शर्तें आपको थोड़ी सी याद रखनी है। शिमला समझौता बेटा जो आपका, अ, 1971 का है, कहाँ पर आपका, अ, भारत और पाकिस्तान के बीच में, है ना। जैसे अपन यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, हमारी जो इंदिरा गांधी हैं, ये इंदिरा गांधी का यहाँ पर बहुत बड़ा रोल था। हमने पाकिस्तान के साथ एक संधि साइन की थी कि भैया पहली चीज़ आपको यहाँ पर याद रखना है क्या, कि जो इंडिया और पाकिस्तान के इंटरेस्ट हैं, इंडिया और पाकिस्तान के जो इंटरेस्ट हैं, इनको वर्ल्ड लेवल पर लेकर नहीं जाएंगे, मतलब दुनिया के दूसरे देशों को शामिल नहीं करेंगे इस, अगर हमारे बीच में कोई भी विवाद होगा। और पाकिस्तान आजकल हर मुद्दे पे कहता है कि अमेरिका के पास चलो, यूएन के पास चलो। जब अपन 1971 में समझौता कर चुके हैं कि भैया हम किसी बड़े देश को नहीं बुलाएंगे आपके झगड़े में, फिर आप क्यों बुलाते हैं? मतलब पाकिस्तान अपनी बातों पर कभी स्थिर नहीं रह सकता, ये बात आपको समझ में आती है। दूसरा अपन ने यहाँ पर क्या किया कि भैया जो 1966 का, 1966 का जो ताशकंद समझौता है, इस ताशकंद समझौते की शर्तों को क्या करेंगे, लागू करेंगे। ताशकंद समझौते की शर्तों को लागू करेंगे। इसको लागू करने में पाकिस्तान हमेशा परेशानी होती है कि भैया हम इसको नहीं मानने वाले हैं। ये तो अपना समझौता हुआ था ना 1971-72 में, उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर का समझौता है, शिमला समझौता। बेटा एक आप इतिहास में भी पढ़ते हैं 1945 का, वो अंग्रेज़ों के टाइम का है, ये आज़ादी की बात का है। इंदिरा गांधी और पाकिस्तानी प्रमुख ने इसको क्या किया था बेटा, साइन किया था। इसकी दो बातें आपको याद रखना है, एक तो इंडिया पाकिस्तान किसी भी इंटरनेशनल बॉडी को शामिल नहीं करेंगे हमारे विवाद के बीच में। दूसरा आपको याद रखना है कि 1966 का जो ताशकंद समझौता है, इसकी शर्तों को क्या करेंगे बेटा, अप्लाई करेंगे। इसी के साथ में एक और बात यहाँ पर आई थी कि हम कोशिश करेंगे कि जो सीमा विवाद है, इस सीमा विवाद को वार्ता के साथ क्या करें, सुलझाने की कोशिश करें। हम एक दूसरे के जो क्षेत्र हैं इन पे अधिकार करने की कोशिश यहाँ पर नहीं करेंगे। ये बेटा आपके पास क्या था, शिमला समझौता था। अब आपसे कोई पूछ सकता है ये जो शिमला समझौता है या आपके पास ये जो 1971 का भारत पाकिस्तान है, इस युद्ध की क्या इम्पोर्टेंस है, इसकी क्या महत्वपूर्ण है या इसकी क्या भूमिका है इतिहास में, आपसे कोई क्वेश्चन पूछ सकता है। अपन इसको क्या कर लेते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर डील करते हैं। देखिए पहली चीज़ तो क्या है, इसने जो भारत है, इस भारत का, भारत को एक विशेष स्थान दिया विश्व में, भारत को एक विशेष स्थान दिया इसने विश्व में। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि पाकिस्तान जो हमें दो फ्रंट पर परेशान करता रहता था, कभी पश्चिमी फ्रंट पर कभी पूर्वी फ्रंट पर, हमने पाकिस्तान के टुकड़े कर दिए। हमने क्या कर दिया, बांग्लादेश को यहाँ से क्या कर दिया बेटा, आज़ाद करा दिया। और बांग्लादेश आपके पास आज़ाद हुआ तो हमें पूर्वी सीमा, जो पूर्वी सीमा है इस पर थोड़ी सी शांति मिली, क्योंकि बांग्लादेश को हमने आज़ाद कराया है तो बांग्लादेश हमारा क्या होगा बेटा, मित्र होगा। मतलब अब हमको क्या करना है, एक तो इस फ्रंट पर मजबूती रखनी है और एक इस वाले फ्रंट पर मजबूती रखनी है। तीसरा फ्रंट अपना क्या है बेटा, अपने आप ही क्या हो गया, शांत हो गया।
तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या आया बेटा, इससे जो पाकिस्तान है, इस पाकिस्तान की जो इमेज है, ये पाकिस्तान की जो इमेज है ये पूरी दुनिया के सामने आई कि ये अपने ही लोगों पर इतना अत्याचार करता है, तो जो आतंकवाद है ये तो वैसे ही पाकिस्तान प्रायोजित होगा। चौथा, यहाँ पर आपके पास जो वैश्विक शक्ति हैं, इन वैश्विक शक्तियों का जो गतिरोध है ये भी सामने आ गया कि भैया सच में कोल्ड वार चल रहा है। अभी तक कुछ देशों को पता ही यहाँ पर नहीं था अमेरिका की स्थिति क्या है, यूएसएसआर की स्थिति क्या है, सब कुछ पता चल गया। सबसे बढ़िया जो स्थिति है बेटा वो इंडियन आर्मी का है। हमारी जो आर्मी की ग्लोरी है, आर्मी का जो मान है और जो सम्मान है, ये पूरे विश्व में फैल गया और भारत एक शक्ति के तौर पर हमें क्या हुआ बेटा, दिखाई जाने लगा पूरी दुनिया के सामने। जो छोटे-छोटे देश थे अब भारत पे एक उम्मीद की तरफ देखने लगे कि अगर कुछ भी होगा तो भारत हमको क्या कर देगा, आज़ाद करा देगा। उसी का परिणाम है कि आज भी बलूचिस्तान के लोग नारे लगाते हैं कि भारत से हमें बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं, हम भारत को क्या करेंगे, आज़ाद कराएंगे। देखो बेटा, बेसिकली ये जो युद्ध है उस टाइम पर परिस्थितियां ऐसी नहीं थी कि भारत इसको करना चाहता था। इंदिरा गांधी किसी भी स्थिति में इस युद्ध को नहीं करना चाहती थी क्योंकि हमारी स्थिति उतनी अच्छी थी नहीं, हम आर्थिक तौर पर संपन्न नहीं थे, हम विकासशील ही थे, अर्थव्यवस्था उतनी हमारी स्ट्रॉन्ग नहीं थी। लेकिन हम जो शेख मुजीबुर रहमान हैं उनसे बार-बार वादा कर चुके थे कि अगर युद्ध होगा तो हम आपका साथ देंगे। लेकिन जब अमेरिका ने इस युद्ध में प्रवेश किया तो ऐसा लगने लगा था कि हमने बहुत बड़ी गलती कर दी। अगर उसी टाइम पर यूएसएसआर से हमने फ्रेंडशिप ट्रीटी साइन नहीं की होती तो बेटा इस युद्ध के परिणाम कुछ और भी हो सकते थे। अगर यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में कोल्ड वार नहीं चल रहा होता तो परिणाम कुछ और हो सकते थे। लेकिन इतिहास अजमर है। अब हमने एक देश को आज़ाद कराया, इंदिरा की शक्ति का लोहा माना सबने, और भारत ने एक बहुत बड़े विवाद, एक ऐसी समस्या जिसको लेकर कोई ध्यान नहीं देता था, उस समस्या का समाधान निकाला। तो ये हमने यहाँ पर बातचीत की है बेटा 1971 का आपके पास जो वॉर है, विजय दिवस क्यों मनाया जाता है, भारतीय सेना डायरेक्टली इसमें मतलब भारत पाकिस्तान की लड़ाई नहीं थी बट इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करती है। सिर्फ 3000 सैनिकों ने 90,000 सैनिकों से आत्मसमर्पण करा दिया। ये बात तो बाद में पता चली कि भारत ने सैनिक यहाँ पर भेजे ही नहीं थे। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो आपका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। अगर ये सीरीज़ आपको पसंद आती है तो हम इस तरीके के बहुत सारे लेक्चर मैं आपके सामने लेकर आऊँगा। कुछ भी कमी आपको लगती है तो मुझे ज़रूर बताएं। साथ ही आप लोग Unacademy प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं, कोड यूज़ करें गौरव लाइव, ये आपको 10% डिस्काउंट दिलाएगा। प्लस पर मेरे बहुत सारे कोर्सेस हैं MPPSC Mains के लिए। Thank you very much.